हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में Reasoning के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व कराएंगे और ये प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, चलते अपने पहले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया है, Z nine A X seven D question mark T three J R one M. इसी को हमें सॉल्व करना है, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए दोस्तों, पहले क्या करेंगे, इन अक्षर को सॉल्व कर लेते हैं, जेड यक्स टी आर, ठीक है। तो हमारी क्वेश्चन मार्क के स्थान की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो चलिए इसे पहले सॉल्व कर लेते हैं। क्या हो जाएगा, जेड यक्स हो जाएगा और क्वेश्चन मार्क को हमें सॉल्व करना है, क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, टी हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए पहले इसे अंक में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा और टी हमारा बीस नंबर पे हो जाएगा और यार अट्ठारह हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आपको क्या करना आता होगा, इसे अंक में कन्वर्ट आता होगा, ठीक है, तभी यह प्रश्न आप सॉल्व कर पाएंगे। तो क्या करेंगे, देखिए दोस्तों क्या किया है कि जेड में से क्या किया, दो माइनस कर दिया तो कितना हो गया है, चौबीस हो गया है। छब्बीस में से दो माइनस किया तो चौबीस हो गया है। अब क्या करेंगे कि यक्स में से दो माइनस करेंगे, कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। और बाईस नंबर पे क्या पड़ता है, वी पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर बाईस हो जाएगा, ठीक है। अब बाईस में से दो माइनस करेंगे तो क्या बचेगा हमारा, बीस। देखिए दोस्तों यहाँ पर बीस यानी कि टी, ठीक है। अब टी में से दो माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, यानी कि अट्ठारह नंबर पे। तो क्या आ जाएगा दोस्तों, वी। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, वी। किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए दोस्तों, वी ऑप्शन नंबर डी ही में दिया है, ठीक है। और ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप इतना भी सॉल्व करके आंसर दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इन अंक को सॉल्व कर लेते हैं। क्या दिया है, सात सॉरी नौ सात क्वेश्चन मार्क तीन एक। देखिए दोस्तों इसमें से क्या किया है, इसमें से नौ में से दो माइनस कर दिया तो सात हो गया है, ठीक है। अब सात में से दो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, बताइए कितना आ जाएगा, पाँच आएगा, ठीक है। अब पाँच में से दो माइनस करेंगे तो कितना जाएगा, तीन आ जाएगा। और तीन में से माइनस दो करेंगे तो एक आ जाएगा, यानी कि क्या भरा जाएगा, वी फाइव, तो हो जाएगा वी फाइव, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए दोस्तों इसमें क्या किया है, इसमें क्या किया है, A D question mark J M, ठीक है। क्या हो गया, A D question mark J M. इसमें देखिए दोस्तों क्या किया है, ए हमारा एक नंबर पड़ता है, डी हमारा चार नंबर पड़ता है, ठीक है, और जे हमारा दस नंबर पड़ता है और यम हमारा तेरह नंबर पड़ता है। तो इसमें क्या किया है, देखिए दोस्तों, ए यानी कि एक में क्या किया है, इसमें तीन जोड़ दिया है तो चार हो गया है, ठीक है। तीन जोड़ दिया है तो चार हो गया है। अब क्या करेंगे, इसमें डी हमारा चार नंबर पे है तो इसमें क्या करेंगे, इसमें भी तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। और सात नंबर पे क्या आ जाएगा, जी। देखिए दोस्तों आ गया वी फाइव जी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या दिया, एक सौ चार, एक सौ पाँच, एक सौ आठ, एक सौ तेरह, एक सौ उन्नीस, एक सौ उनतीस, एक सौ चालीस। इसमें क्या करना है, इसमें गलत संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, गलत संख्या ज्ञात करेंगे बहुत ही आसानी से। तो चलिए इसे सोल्व कर लेते हैं। देखिए दोस्तों क्या दिया, पहले एक सौ चार दिया फिर एक सौ पाँच, यानी कि एक सौ चार में क्या किया है, एक जोड़ दिया है तो एक सौ पाँच हो गया है, ठीक है। फिर एक सौ पाँच में क्या किया है, तीन जोड़ दिया है तो एक सौ आठ हो गया है, ठीक है। फिर एक सौ आठ में क्या किया है, पाँच जोड़ दिया है, क्या आ गया है, एक सौ तेरह। इसमें एक, इसमें तीन, इसमें पाँच। तो अब क्या जोड़ेगा, देखिए इसमें क्या एक और तीन के बीच का गैप कितना, दो, और तीन और पाँच के बीच का गैप कितना, दो। तो अब क्या करेंगे, पाँच के बीच और सात, इसमें क्या करेंगे, सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है। इसमें सात जोड़ेंगे तो बीस हो जाएगा, कितना, एक सौ बीस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सौ बीस। आने की गलत संख्या हमारी क्या है, एक सौ उन्नीस ही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों फिर क्या करेंगे कि एक सौ बीस में नौ नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ उनतीस हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, ग्यारह जोड़ेंगे तो चालीस हो जाएगा। यानी कि पहले में एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, सबके बीच का गैप कितना है, दो दो का, ठीक है, कितना है, दो दो का। तो एक में नहीं था, किसमें, यहाँ पर एक सौ बीस होना चाहिए था, तो यहाँ पर एक सौ उन्नीस हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है एक सौ उन्नीस, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या दिया है, A Z C X F U और क्वेश्चन मार्क। इसी को हमें सॉल्व करना है, चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, पहले एक अक्षर को सॉल्व करते हैं, ए सी एफ को, ठीक है, और क्वेश्चन मार्क को। तो क्या करेंगे, ए सी एफ और क्वेश्चन मार्क। तो क्या करेंगे दोस्तों, पहले इसे अंक में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। क्या हो गया, एक हो गया, तीन हो गया, छः हो गया। तो अब देखिए दोस्तों इसमें क्या किया है, इसमें एक में क्या किया है, दो जोड़ दिया है तो तीन हो गया है। एक में क्या किया है, दो जोड़ दिया है तो तीन हो गया है, ठीक है। आने की ए में दो जोड़ा है तो सी हो गया है। अब क्या करेंगे, सी, सी में क्या किया है, इसमें तीन जोड़ दिया है तो क्या हो गया है, छः। तीस में क्या जोड़ दिया है, तीन जोड़ दिया है तो छः हो गया। पहले में दो, फिर तीन, उसके बाद क्या जोड़ेगा, चार जोड़ेगा, अगली संख्या हमारी, ठीक है। तो अगली संख्या जोड़ेगा तो चार, तो छः में चार जोड़ेगा तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और दस नंबर पे क्या आता है, जे आता है, ठीक है, क्या आता है, जे। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, जे भरा जाएगा। और किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी और डी में दिया हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी और डी में दिया हुआ है और सी और ए गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या करना, हमें दूसरी संख्या ज्ञात करेंगे तभी हमारा आंसर आ पाएगा, क्योंकि इसमें जे के इसमें भी दिया है, जे क्यू इसमें दिया है, पहली संख्या दो ऑप्शन में दी हुई है। तो अब क्या करेंगे, अब इसे सॉल्व कर लेते हैं जेड एक्स यू को। तो कैसे इसे सॉल्व करेंगे, देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, यू हो जाएगा और क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों क्या करेंगे, पहले इसे अंक में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। अंक में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, जेड हमारा छब्बीस स्थान पर हो जाएगा, यक्स हमारा चौबीस स्थान पर हो जाएगा और यू हमारा इक्कीस स्थान पे हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखिए दोस्तों छब्बीस में से क्या किया है कि दो माइनस किया है, छब्बीस में से दो माइनस किया है तो चौबीस आ गया है, यानी कि जेड में से दो माइनस किया तो यक्स आ गया है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से क्या किया है चौबीस, यहाँ पर चौबीस दिया है, यहाँ इक्कीस दिया है, तो इसमें क्या किया है कि तीन माइनस किया है, पहले दो फिर तीन माइनस किया तो इक्कीस आ गया। अब क्या माइनस करेंगे, इसकी अगली संख्या क्या होती है चार, तो माइनस चार कर देंगे तो कितना हो जाएगा सत्रह, कितना हो जाएगा सत्रह, और सत्रह नंबर पर क्या पड़ता है क्यू पड़ता है, ठीक है, क्या पड़ता है क्यू, तो क्या आ जाएगा जे क्यू। किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार में क्या दिया है, सात सौ बीस, नौ सौ नब्बे, तेरह सौ बीस, सत्रह सौ सोलह, इक्कीस सौ पचासी, सत्ताईस सौ तेईस, ठीक है। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें क्या करना है, इसमें गलत संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। इसमें से कोई एक गलत संख्या है उसी को हमें सॉल्व करना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सी गलत संख्या है कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए दोस्तों इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या करेंगे, सात सौ बीस में, सात सौ बीस में क्या करें कि यहाँ पर सात सौ बीस आ जाए। देखिए दोस्तों हम क्या कर लेते हैं, नौ, नौ का घन कर लेते हैं, नौ का घन करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ का घन करेंगे तो सात सौ उनतीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा सात सौ उनतीस। अब इसी में से हम नौ माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा सात सौ बीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा सात सौ बीस आ जाएगा। हमने क्या किया, नौ का घन किए, ठीक है, उसके बाद माइनस नौ कर दिए तो हमारी संख्या सात सौ बीस आ गई, ठीक है। अब उसी प्रकार इसे करेंगे, इसे नौ का घन किए तो इसे क्या करेंगे दस, दस का घन करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस का घन करेंगे तो एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है, एक हज़ार आ जाएगा। और एक हज़ार में से हम दस माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा नौ सौ नब्बे, कितना आ जाएगा नौ सौ नब्बे आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब क्या करेंगे कि तेरह सौ बीस को सोल्व करते हैं। तेरह सौ बीस में क्या करेंगे कि ग्यारह का, ग्यारह का घन करेंगे, ठीक है दोस्तों, क्या करेंगे ग्यारह का घन करेंगे तो क्या आ जाएगा तेरह सौ इकतीस। ग्यारह का घन क्या होता है तेरह सौ इकतीस होता है, और तेरह सौ इकतीस में से हम क्या करेंगे माइनस ग्यारह करेंगे, ठीक है, तो क्या आ जाएगा तेरह सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये तीनों अभी सही हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे सत्रह सौ सोलह को सोल्व करते हैं। इसमें क्या करेंगे पहले में नौ दस ग्यारह, इसमें बारह का वर्ग करेंगे, सॉरी बारह का घन करेंगे। बारह का घन क्या होता है दोस्तों बताइए, सत्रह सौ अट्ठाईस होता है। कितना होता है? सत्रह सौ अट्ठाईस होता है, ठीक है। बारह का घन सत्रह सौ अट्ठाईस होता है और इसमें से बारह माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा? आ जाएगा हमारा सत्रह सौ सोलह। कितना आ जाएगा? सत्रह सौ सोलह, ठीक है। अब क्या करेंगे, इक्कीस सौ पचासी को सोल्व करते हैं। इसे किसका घन करेंगे? तेरह का। तेरह का घन करेंगे, ठीक है दोस्तों। क्या करेंगे? तेरह का घन करेंगे तो कितना आ जाएगा? इक्कीस सौ संतानवे। कितना आ जाएगा? इक्कीस सौ संतानवे आएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसमें से तेरह माइनस करेंगे, ठीक है। इसमें से तेरह माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? इक्कीस सौ चौबीस। कितना आ जाएगा? इक्कीस सौ चौबीस आएगा। और यहाँ पर दिया कितना है? इक्कीस सौ पच्चीस, ठीक है। आने की गलत संख्या हमारी यही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया है इक्कीस सौ पचासी, ठीक है। अब क्या कर लेंगे, इसे सॉल्व कर लेते हैं सत्ताईस सौ तीस को। तो यह किसका घन, इसे किसी का घन करेंगे? चौदह का घन करेंगे, क्योंकि नौ दस ग्यारह बारह तेरह अब चौदह, चौदह का घन करेंगे तो कितना आ जाएगा? सत्ताईस सौ चौवालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? सत्ताईस सौ चौवालीस। और इसमें से इसमें से क्या कर माइनस करेंगे बताइए, इसमें से चौदह माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? सत्ताईस सौ तीस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये भी सही है। missing number हमारा क्या था? इक्कीस सौ पचासी। तो क्या हो गया हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिया था इक्कीस सौ पचासी, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इक्कीस सौ चौबीस होना चाहिए था। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या दिया? चार सौ पचास, नब्बे, तीन सौ साठ, बहत्तर, दो सौ अट्ठासी, चौवन और दो सौ तीस। देखिए दोस्तों इसमें क्या करना है, इसमें कोई एक गलत संख्या है, इसी को हमें सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें एक एक श्रृंखला को छोड़ के सॉल्व करेंगे। तो क्या करेंगे, चार सौ पचास में क्या दिया है? तीन सौ साठ। तो चार सौ पचास में क्या करेंगे, माइनस नब्बे कर देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन सौ साठ आएगा। यानी कि चार सौ पचास में से माइनस नब्बे करेंगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे कि तीन सौ साठ में से बहत्तर को छोड़ देंगे, ठीक है। तो तीन सौ साठ में से क्या करेंगे, माइनस बहत्तर कर देंगे तो कितना आ जाएगा? दो सौ अट्ठासी। क्या आ जाएगा? दो सौ अट्ठासी आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब क्या करेंगे, दो सौ अट्ठासी में से कितना, दो सौ अट्ठासी में से चौवन माइनस करेंगे। यानी कि देखिए दोस्तों हमने क्या किया, चार सौ पचास में से इस नब्बे वाली संख्या को माइनस कर दिया, ठीक है, और तीन सौ साठ में से इस बहत्तर को संख्या को माइनस कर दिया, और दो सौ अट्ठासी में से हम चौवन माइनस करेंगे, ठीक है। चौवन माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ चौंतीस आएगा। तो यहाँ पर दिया कितना है, दो सौ तीस। यानी कि गलत संख्या हमारी क्या है, दो सौ तीस। किस ऑप्शन दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। हमने क्या किया, चार सौ पचास में से नब्बे वाली संख्या घटा दिया तो तीन सौ साठ आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या किया, तीन सौ साठ में से बहत्तर घटा दिया तो कितना, दो सौ अट्ठासी आ गया, दो सौ अट्ठासी आ गया, ठीक है। अब क्या किया हमने, दो सौ अट्ठासी में से चौवन माइनस कर दिया तो कितना आ जाएगा, दो सौ चौंतीस आएगा। यहाँ पर कितना दिया है, दो सौ तीस दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है दो सौ तीस, तो गलत संख्या हमारी क्या है, दो सौ तीस। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये पांचों प्रश्न आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गए होंगे।
अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही।